यहाँ पर इस वीडियो में आपको बताऊंगा Redmi Note 9 Pro के लिए Pro Max के लिए Android 11 का अपडेट आप लोग कब तक देखने के लिए मिलेगा तो यहाँ पर वीडियो के साथ इन तक बने रहे हैं तो कि यहाँ पर मैं आपको बता दूँ गाईज यहाँ पर कुछी दिन पहले Redmi Note 9 Pro के लिए अचानक से इंडिया में Android 11 का अपडेट रोल आउट कर दिया तो वह भी MIUI 2L के न्यू विल नंबर अपडेट के साथ बट यहाँ पर यह जो अपडेट है अभी भी सभी यूजर को नहीं मिला जितने भी यूजर Redmi Note 9 Pro के सभी यूजर को नहीं मिला है क्योंकि यहाँ पर वो एक ही बार अपडेट रिलिस किया गया तो उसके बाद फिर से यह अपडेट देखने के लिए नहीं मिला हो सकता है साथ दूसमा कुछ बंस देखने के लिए मिल गए होंगे जिसके आप प्रिपेर हो रहा है स्टेबल अपडेट के लिए यानि कि यह जो अपडेट है Redmi Note 9 Pro Max के लिए अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर Android 11 का जो अपडेट है स्टेबल के लिए तैयार हो रहा है यहाँ पर काम चल रहा है जैसे कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर आपको यह अपडेट रोल आउट हो जाएगा यानि कि मैं बात कर रहा है Redmi Note 9 Pro Max की तो अगर आपके बास Redmi Note 9 Pro Max है तो यहाँ पर आप लोग के लिए भी बहुत ही चल Android 11 का स्टेबल अपडेट देखने के लिए मिलेगा अब भी फिलाल इस पर काम चल रहा है स्टेबल अपड आप लोगों के लिए फिर से रिलीज किया जाएगा कुछी दिनों में आप लोगों को फिर से अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा तो तब तक के लिए थोड़ा सा यार वेट कर लेना और आप लोगों को बता दू यहाँ पर तब तक के लिए क्या करना है Telegram चैनल को आप लोगों को लाइक कर लो नीचे जो लाल बटन जिस पे लिक है सब्सक्राइब उसको प्रेस कर दो तो कोई भी पैसा नहीं लगता है सब्सक्राइब कर लो अभी के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में बाट